जय माता दी दोस्तों, बिना नहाए आप ये सभी कार्य कर सकते हैं। नहाने धोने की जरूरत नहीं है। सुबह उठते ही पहला कार्य आपका यही होना चाहिए। और यदि आप लगातार 43 दिन इन सभी कार्यों को कर ले जाते हैं तो निश्चित ही माता लक्ष्मी की कृपा आपके घर में होती ही होती है। आप सुबह उठते नहाने धोने की जरूरत नहीं है, ना भी कुछ करने की जरूरत है। पहला काम आपका होगा कि आपको ये सभी कार्य करने हैं। कौन-कौन से कार्य हैं, कैसे क्या करना है, सभी जानकारी हम आपको डिटेल में देंगे। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और वीडियो हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ लाइक करिएगा और कमेंट अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा, अपने अनुभव शेयर करिएगा जब आपके काम पूरे हो जाएंगे तब। तो चलिए देर न करते हुए अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बिना नहाए कौन सी कार्य हैं जो कि हम करें और माता लक्ष्मी प्रसन्न हो। जी हाँ दोस्तों, आपको सुबह उठते ही आप चाहें तो बिस्तर पर बैठे बैठे लेटे लेटे आप ये कार्य कर सकते हैं। क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने हथेलियों को जोड़ना है। ये दोनों हमारे जो हाथ हैं ये कर्म प्रधान है, इसी से हम अच्छे और बुरे काम करते हैं, जिससे कि हम अपने भविष्य का निर्माण करते हैं, हम अपने आने वाली संतानों के लिए नींव खड़ा करते हैं। इन्हीं हाथों से मेहनत करते हैं, दान पुण्य करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, सभी कार्य इन दोनों हाथों को करते हैं। इसलिए ये हाथ हमारे बहुत ही अनमोल हैं। और इन हाथों को, हथेलियों को जोड़कर यदि हम सुबह सवेरे उठते ही बिस्तर पर बैठे बैठे, लेटे लेटे भी आप कर सकते हो, हथेलियों का दर्शन करते हैं। देखिए, हमारी हथेलियों में माता लक्ष्मी, माँ सरस्वती और भगवान विष्णु का वास माना जाता है। तो आप अपनी हथेलियों का दर्शन सुबह सवेरे इन सभी देवी देवताओं का ध्यान करते हैं और एक मंत्र पढ़ते हैं। मंत्र कौन सा है हम आपको स्क्रीन पर भी लिख दे रहे हैं, जिससे आपको आसानी होगी। उसके बाद तब आप पहला कदम अपने जमीन पर रखें, लेकिन कदम रखने से पहले माता धरती को प्रणाम करें, क्योंकि देखिए माता धरती के ऊपर ही हम रहते हैं और धरती के गर्भ में उत्पन्न होने वाली चीजों से हमारा भरण पोषण होता है, है ना। जितने भी अनाज हैं, हमारे खाने पीने की चीजें हैं, शौक श्रृंगार की चीजें हैं, सभी धरती के गर्भ से उत्पन्न होती हैं। इसलिए माता धरती को पहला प्रणाम हमें करना चाहिए, ठीक है। तो आपको ये करना है। अब आइए मंत्र पहले हम आपको बता देते हैं कि कौन सा वो मंत्र है जो कि आपको अपने हथेलियों का दर्शन करते हुए बोलना है। कराग्रे वसति लक्ष्मी, कर मध्ये सरस्वती, करमूले तु ब्रह्मा, प्रभाते कर दर्शनम।
इस मंत्र को बोलते हुए इसका अर्थ है, हथेलियों के अग्रभाग में माता लक्ष्मी और मध्य भाग में विद्या की देवी माता सरस्वती और मूल भाग में भगवान गोविंद यानी ब्रह्मा का वास होता है और जिनका दर्शन हम सुबह सवेरे नित्य करते हैं तो हमारे जीवन में निश्चित ही माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती और भगवान विष्णु गोविंद का वास होता है हमारे घर में, हमारे जीवन में। तो आप ये कार्य करना प्रारंभ कर दीजिए। उसके साथ में और भी एक कार्य करिए। अक्सर आप सभी लोगों के प्रश्न होते हैं कि हम किसी काम पर जाते हैं तो हमारा काम नहीं बनता है, हमें उल्टे पांव वापस आना पड़ता है या बार-बार आप उस चीज को प्रयास कर रहे हैं और लास्ट मोमेंट में आपका वो कार्य रुक जाता है। ऐसे में आपको ये कार्य करके अपने घर से निकलना है। आप देखेंगे कि आपका कार्य निश्चित हंड्रेड वन परसेंट होगा ही होगा। करना क्या है, किसी भी काम को करने से पहले आपको, जब आप अपने घर से पहला कदम निकाल रहे हैं, आपको दो मिनट ठहर जाना है और अपनी इन सांसों पर कंसंट्रेट करना है। हमारी ये जो सांसें हैं, ये हमारे नथुना है, इसमें से चंद्र नाड़ी और सूर्य नाड़ी होती है। तो आपको देखना है कि आपकी कौन सी सांसें तेज हैं। अपनी सांस को छोड़ेंगे तो कोई एक सांस आपकी तेज चलेगी, वही कदम आपको बाहर निकालना है। जैसे आपने सांस को छोड़ा तो एक तेज होगी, एक मध्यम होगी। तो आप तेज वाले कदम को बाहर निकालते हुए अपने कार्य पर जाएंगे तो आपका कार्य निश्चित ही पूरा होता है। दोस्तों, ये कार्य करने के लिए आपको नहाने धोने की जरूरत नहीं है। आप जब भी कार्य पे निकलें, ये आप आजमा कर निकलें। आप चाहें तो पहला कदम जमीन पर रखने से पहले भी आप ये कार्य कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए मैंने आपको शुरू में कहा नहाने धोने की जरूरत नहीं है, जैसे कि और कार्य हम स्नान ध्यान करने के बाद ही करते हैं। और एक महत्वपूर्ण कार्य है जो कि बिना स्नान किए आप कर सकते हैं, उससे भी माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। अपने मुख्य दरवाजे पर जल का छिड़काव। दोस्तों, जो आपका मेन गेट होता है, जहां से आप अपने घर में एंटर करते हो, वहां की हम बात कर रहे हैं, वो भी कार्य आपको सुबह सवेरे उठते ही करना होता है। जब आप सुबह उठते हैं, आप एक लोटा जल लेकर अपने मुख्य दरवाजे को धोएं। अब कई बहनें पूछती हैं, मैंने इस पर एक लॉन्ग वीडियो भी बनाई है, कई बहनें पूछती हैं कि क्या हम झाड़ू से धोएं कि पहले झाड़ू लगाएं फिर हम अपने दरवाजे को धोएं। तो आपका द्वार खूब बड़ा सा है, आप थोड़ा विलेज एरिया में रह रहे हैं तो ज़रूर आप झाड़ू ले सकते हो। यदि आप शहर में रह रहे हैं जैसे कि फ्लैट वगैरह में, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं होता है, एक के ऊपर एक घर बने होते हैं, तो अपने मुख्य दरवाजे पर हल्का सा पानी का छिड़काव करके हाथ से इस तरह से आपको दरवाजे पर पानी लगा देना। आप गीले कपड़े से भी पोंछ सकते हो, ठीक है, लेकिन कपड़े से यदि हम पोंछते हैं तो हल्का सा झाड़ू भी लगाना चाहिए, क्योंकि पोछा बिना झाड़ू लगाए नहीं करना होता है। यदि आप डायरेक्टली झाड़ू से धो रहे हैं पानी से तो भी आप धो सकते हैं। और रात को ही आपको व्यवस्था करके सोनी है कि हमें कहाँ पर हमने पानी रखा है, कौन सा क्या लेना है। बहुत ज़्यादा टोक या बहुत ज़्यादा किसी से आपको बातचीत करने की ज़रूरत नहीं है। यह कार्य सुबह सवेरे नित्य नियम से आपको करना है। और यदि आप घर की महिला हैं, घर की मुखिया यदि ये कार्य करती है तो इसका पुण्यफल, इसका जो प्रभाव होता है वो पूरे परिवार को मिलता है। दोस्तों, अक्सर आप में से कई बहनें ये पूछती हैं कि हम महिलाओं को ही क्यों बहुत सारे कार्य करने को कहे जाते हैं, परिवार के मुखिया, परिवार के जो पुरुष भाई होते हैं उनके लिए ये कोई नियम नहीं है, ऐसा नहीं है। परिवार के मुखिया के ऊपर भी पूरे परिवार का जिम्मेदारी, दायित्व होता है। आर्थिक धन कमाने की जो सोच होती है उनका ज़्यादा दायित्व। अभी तो सभी बराबर हो चुके हैं, महिला और पुरुष तो दोनों ही अपने घर को चलाने के लिए धन कमाने की चेष्टा और परिश्रम करते हैं, लेकिन परिवार को चलाने के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी पुरुष पर होती है। इसलिए महिला उस धन का संचय करती है, महिला उसको कैसे कहाँ खर्च करना है वो विचार करती है और उस तरीके से उसको मैनेज करती है। आपने देखा होगा कोई भी पुरुष हो, कितना भी धन कमा ले, लेकिन यदि उसके घर में कोई स्त्री नहीं है तो वो धन किसी काम का नहीं है। आपने सुना भी होगा, कहावत भी है, बिन घरनी घर भूत का डेरा, यानी जिस घर में स्त्री नहीं है वह घर भूत का डेरा लगता है। जहां पर चार पुरुष एक साथ रह रहे हो, आप उस घर में जाकर देखिए कैसे आपको अच्छा नहीं लगेगा। लक्ष्मी के बिना हमारा जीवन संभव नहीं है और लक्ष्मी के बिना, जो हमारी घर की लक्ष्मी होती है, उसके बिना हमारा घर घर नहीं लगता, मकान लगता है। तो लक्ष्मी किसी भी रूप में हो, आपकी एक बेटी ही छोटी सी क्यों ना हो, अगर आपके घर में है तो वो घर को व्यवस्थित रखने का प्रयास करती है। आपकी एक बहन ही क्यों नहीं है छोटी, आपके साथ रह रही है तो आपको मैनेज करना सिखाती है। बचपन से ही ये स्त्रियों में ये गुण आते ही आते हैं, तो इसलिए स्त्रियां पूज्यमान होती हैं। स्त्रियों के ही पूजन करने से माँ लक्ष्मी स्त्री हैं, हम उनकी पूजा करते हैं तो हमारे घर में माँ लक्ष्मी यानी कि धन आने का योग बनता है। हम माँ लक्ष्मी यानी कि माँ सरस्वती की पूजा करते हैं तो विद्या, बुद्धि, विवेक आता है। लेकिन उसके साथ में हम भगवान गणेश की भी पूजा करते हैं, भगवान विष्णु की भी पूजा करते हैं, क्योंकि भगवान गणेश विघ्न हर्ता हैं, वो हमारे सारे विघ्नों को दूर करके हमें कार्य में प्रगति देते हैं। उसी प्रकार से भगवान विष्णु की पूजा करने से माता लक्ष्मी के साथ में हमें बल मिलता है, ज्ञान मिलता है और हमारा जो धन होता है वह संचय होता है। क्योंकि माँ लक्ष्मी तो चंचला होती है, वो एक हाथ से आती है, एक हाथ से चली जाती है, है ना। इसीलिए कहा जाता है कि जो घर की महिला होती हैं वो मुख्य दरवाजे पर जो सुबह सवेरे बिना स्नान किए धोना वगैरह होता है, यदि आप सुबह नहीं उठ पा रहे, क्योंकि देखिए इसमें समय की बहुत बड़ी महत्वता है। सुबह ब्रह्म मुहूर्त में ये कार्य करना होता है, जब सूर्य उदय नहीं हुआ। टाइमिंग की हम बात करें तो सूर्य उदय नहीं हुआ तभी आपको ये काम करना। यदि सूर्य उग गया है, आप नहीं उठ पाए, कोई बात नहीं, आप स्नान ध्यान करें, तब अपने मुख्य दरवाजे को पानी से धोकर वहां पर एक दीप जलाएं, केसर और हल्दी का छिड़काव करें। ये दो नियम है। वैसे मैंने जो मेरा वीडियो का टॉपिक है वो यही है कि बिना स्नान किए, तो जो कार्य मैंने बिना स्नान किए बताया वो सभी कार्य कर सकते हैं। दोस्तों, जो झाड़ू का दान किया जाता है, आप अपने घर के आसपास के मंदिर में यदि आप ज़्यादा परेशानियों से जूझ रहे हैं, आपके घर में धन एकत्र नहीं हो रहा है, तो भी आप झाड़ू का दान कर सकते हैं। झाड़ू का दान गुरुवार के दिन, शुक्रवार के दिन किया जाता है और पहले से झाड़ू लाके आप अपने सिराने रखें और सो के उठते ही बिना नहाए धोए जाके मंदिर की सीढ़ियों पर आप झाड़ू रख के आ सकते हैं। ये भी कार्य बहुत ही शुभ होता है। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके घर में सदा के लिए निवास करती हैं। तो दोस्तों, बहुत सारे ऐसे कार्य हैं जो कि हमारे जीवन में संपन्नता लाते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें, आने वाले वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। जय माता दी।